Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का daily current affairs के इस सेशन में स्वागत है। आज के इस वीडियो में देखिए हम 13 मई 2023 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हम daily current affairs की सीरीज में daily current affairs के साथ साथ रोज एक फैक्ट शीट को भी डिस्कस करते हैं, जहां पर आपको एक पर्टिकुलर टॉपिक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बताए जाते हैं। इसके अलावा लास्ट में मैं आपको लास्ट डे के जो Current Affairs थे उनको भी एक बार यहाँ पर रिवाइज करवाने वाला हूँ और लास्ट में मैं आपको एक क्वेश्चन ऑफ the day भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आइए शुरू करते हैं। अगेन मैं आपको इन्फॉर्म कर देता हूं कि अगर आपको इस टॉपिक की पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आपको crazy gk trick के टेलीग्राम चैनल पर या फिर crazy gk trick के एप्लीकेशन पर इसकी पीडीएफ विदाउट एनी कॉस्ट आपके लिए अवेलेबल है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आइए आज के करंट अफेयर का सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पलक झील आर्द्र भूमि संरक्षण क्षेत्र भारत के किस राज्य में स्थित है? तो पलक झील जो कि भारत का एक वेटलैंड कंजर्वेशन एरिया है, भारत के मिजोरम राज्य में स्थित है। हाल ही में देखिए मिजोरम राज्य में स्थित पलक झील के किनारे पर प्रकृति की सैर मतलब नेचर वॉक का आयोजन हाल ही में किया गया है। ये भारत के मिजोरम राज्य का बहुत ही इंपॉर्टेंट वेटलैंड कंजर्वेशन एरिया है। ये झील देखिए जैव विविधता से परिपूर्ण झील है जो कि भारत और बर्मा दोनों के एरिया के जैव विविधता क्षेत्र में आता है। अब यहाँ पर नेचर वॉक आयोजित करवाए जाने का कारण क्या था? तो देखिए नेक्स्ट मंथ विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाने वाला है और इसे मनाए जाने के उपलक्ष्य में life style for the environment के तहत देश भर में लोगों को जागरूक किया जा रहा है, जिसके लिए अलग-अलग संस्थान और संगठन के द्वारा पूरे देश में अलग-अलग गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे को मनाए जाने के उपलक्ष्य में पलक झील मिजोरम के किनारे नेचर वॉक का आयोजन हाल ही में किया गया है। यह झील देखिए मिजोरम की सबसे बड़ी झील है। स्थानीय लोग इस झील को पाला टीपा के नाम से भी पुकारते हैं। मिजोरम की इस झील को 2022 में वेटलैंड कंजर्वेशन एरिया घोषित किया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, नोट कर लीजिएगा। डेफिनेटली किसी ना किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन हमको देखने को मिल सकता है, वहां पर प्रॉब्लम आ जाएगी, इसलिए एक ही बार में इसको याद कीजिए, रट लीजिए, क्योंकि एग्जाम में कभी भी पूछा जा सकता है। आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आइए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। भारतीय खिलाड़ी दिव्या टीएस और सरबजोत सिंह का संबंध किस खेल से है? तो देखिए दिव्या टीएस और सरबजोत सिंह दोनों ही भारतीय शूटिंग खिलाड़ी है।
आंसर डी हो जाएगा। अब क्वेश्चन आता है कि ये दोनों सुर्खियों में क्यों हैं? तो देखिए, हाल ही में अजरबैजान के बाकू में ISSF international shooting world cup का आयोजन किया जा रहा है। इस प्रतियोगिता में भारत की दिव्या टीएस और सरबजोत सिंह की जोड़ी ने 10 मीटर एयर पिस्टल में मिश्रित टीम का स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। इसके पहले देखिए, लास्ट सेशन में हमने रिदम सागवान को पढ़ा था। इन्होंने आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप में 10 मीटर एयर पिस्टल में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। और अब भारत की दिव्या टीएस और सरबजोत सिंह की जोड़ी ने इसी टूर्नामेंट में देखिए 10 मीटर एयर पिस्टल के मिश्रित वर्ग में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। तो 10 मीटर एयर पिस्टल में हमने ब्रॉन्ज मेडल जीता है और 10 मीटर एयर पिस्टल के मिश्रित वर्ग में हमने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोनलम चेनमो उत्सव किस राज्य से संबंधित है? मोनलम चेनमो उत्सव का आयोजन भारत के लद्दाख राज्य में किया जा रहा है। लद्दाख में विश्व शांति और खुशी के लिए बौद्ध भिक्षु और जो नन हैं उनके द्वारा देखिए सामूहिक प्रार्थना शिविर का 5 दिवसीय आयोजन किया जा रहा है, जिसे मोनलम चेनमो उत्सव के नाम से 11 मई से लेकर 16 मई तक लद्दाख के लेह में आयोजित किया जाएगा। इस उत्सव का आयोजन लद्दाख में ऑल लद्दाख गोनपा एसोसिएशन के द्वारा किया जा रहा है। देखिए, तिब्बत में रहने वाले जो बौद्ध धर्म के अनुयायी है उनके द्वारा तिब्बती चंद्र कैलेंडर के तीसरे महीने के 21वें दिन से लेकर 25वें दिन तक इस उत्सव का आयोजन किया जाता है। और लद्दाख में बौद्धों के इस उत्सव का आयोजन 1991 से किया जा रहा है। उत्सव का नाम है मोनलम चेनमो उत्सव। इसके अलावा देखिए लद्दाख में और कुछ अदर्स फेस्टिवल की अगर हम बात करें तो लोसर महोत्सव का आयोजन भी लद्दाख में किया जाता है। इसके अलावा हेमिस सेचू महोत्सव का आयोजन भी लद्दाख में किया जाता है। सिंधु दर्शन महोत्सव, लद्दाख हार्वेस्ट फेस्टिवल और शक दावा महोत्सव, ये सभी महोत्सव या फेस्टिवल भारत के लद्दाख राज्य में अलग-अलग समय पर मनाए जाते हैं। तो मोनलम चेनमो जो कि अभी सुर्खियों में है, ये भी लद्दाख राज्य का ही महोत्सव है। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि देखिए योजना से दिया गया है। क्वेश्चन देखिए, आयुष्मान असम योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई है? देखिए नाम से ही आपको समझ में आ जाएगा कि आयुष्मान असम योजना जो है ये असम राज्य की योजना है। अब असम में ये योजना किससे संबंधित है? तो देखिए भारत में आयुष्मान योजना हेल्थ सिस्टम से संबंधित थी, तो यहाँ पर असम राज्य में आयुष्मान असम योजना जो है ये मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से भी जानी जाती है। असम राज्य सरकार के 2 साल पूरे होने की खुशी पर मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने बुधवार को आयुष्मान असम मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत की है।
इस योजना के तहत देखिए, असम के 26 लाख परिवारों को प्रतिवर्ष 5 लाख रुपए तक का कैशलेस इलाज प्रदान किया जाएगा या कैशलेस इलाज की सुविधा दी जाएगी। तो आयुष्मान असम योजना असम सरकार की योजना है। अब इसके बाद हम असम की अदर स्कीम्स की बात कर लेते हैं। देखिए, स्वयं स्कीम योजना, प्रज्ञान भारती योजना, कुशल कोनवार वृद्धा पेंशन योजना, अरुंधति गोल्ड स्कीम और अटल अमृत अभियान हेल्थ स्कीम, ये सभी योजनाएं असम सरकार के द्वारा अलग-अलग क्षेत्रों में चलाई जा रही है। और हाल ही में असम सरकार के द्वारा लाई गई आयुष्मान असम योजना असम की जनता के लिए हेल्थ बेनिफिट से संबंधित है। देखिए, यहाँ पर यह याद रखना भी इंपॉर्टेंट है कि कितने लाख रुपए तक का इलाज की सुविधा दी गई है, तो ये राशि है 5 लाख रुपए। आयुष्मान असम योजना असम गवर्नमेंट की योजना है। छठा हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो छठे हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन बांग्लादेश की राजधानी ढाका में 12 से लेकर 13 मई 2023 तक आयोजित किया जा रहा है। आंसर हो जाएगा ढाका, आंसर बी। छठा हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में किया जा रहा है। देखिए, बांग्लादेश में आयोजित होने वाले इस सम्मेलन में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भाग लिया है और यह सम्मेलन, जिसे हिंद महासागर सम्मेलन के नाम से जाना जाता है, इस साल छठा संस्करण है। अब 2023 में छठे हिंद महासागर सम्मेलन की थीम की बात करें तो partnership for peace, prosperity and a resilient future, ये थीम है 2023 की हिंद महासागर सम्मेलन की। अब इस सम्मेलन को आयोजित किए जाने के उद्देश्य की बात करें तो देखिए, हिंद महासागर क्षेत्र के देशों के बीच सहयोग को और अधिक मजबूत करना और लगभग 25 देशों के उच्च स्तरीय सरकारी प्रतिनिधिमंडल को या उनके थिंक टैंक को एक साथ लाना इस सम्मेलन को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। इन शॉर्ट समझे तो हिंद महासागर के आसपास के जो देश हैं उनके बीच सहयोग को मजबूत करना, बढ़ावा देना, आपसी समझ को विकसित करना इस सम्मेलन को बनाए जाने का मुख्य उद्देश्य है। इस सम्मेलन का सबसे पहला संस्करण 2016 में सिंगापुर में आयोजित किया गया था और अब 2023 में बांग्लादेश के ढाका में इसके छठे संस्करण का आयोजन किया जा रहा है। आगे आ जाते हैं, national investment and infrastructure fund के सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो national investment and infrastructure fund का हाल ही में नया सीईओ और एमडी राजीव धर को नियुक्त किया गया है। राजीव धर इस संस्था के नए सीईओ और एमडी बनाए गए हैं। अब देखिए, नाम से तो आपको संगठन समझ नहीं आएगा, तो इसको हम थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं कि ये संगठन एक्चुअल में क्या है। तो देखिए, सबसे पहले इसकी स्थापना की बात करते हैं तो इसकी स्थापना 2015 में की गई थी। ये भारत सरकार द्वारा समर्थित अंतर्राष्ट्रीय और भारतीय निवेशकों के लिए एक निवेश मंच प्रदान करता है।
इस संगठन को बनाने का मुख्य उद्देश्य देश में विदेशी पूंजी को प्रेरित करना है और उस पूंजी का यूज देश के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में किया जा सके, ये इस संस्था का मुख्य उद्देश्य है। हाल ही में राजीव धर को इस संस्था का सीईओ और एमडी नियुक्त किया गया है। आगे आ जाइए, हरित सागर का संबंध किस मिनिस्ट्री से है? तो देखिए, जहां पर सागर की बात होगी, ये मिनिस्ट्री होगी ministry of port shipping and waterways. तो आंसर भी यहाँ पर सही हो जाएगा। अब ये योजना है क्या? तो देखिए फ्रेंड्स, हाल ही में भारत की मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट शिपिंग और वाटरवेव्स के द्वारा जीरो कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए ग्रीन पोर्ट गाइडलाइंस 2023 हरित सागर का शुभारंभ किया गया है। नाम से समझ में आ जाएगा कि ये एक प्रकार की गाइडलाइंस है जो कि ग्रीन पोर्ट विकसित करने में मदद करने वाली है। हाल ही में भारत के पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने इस गाइडलाइन को, जिसे हरित सागर के नाम से जाना जाता है, इसका शुभारंभ किया है। देखिए, प्रकृति के साथ कार्य करने की अवधारणा और क्षमता के साथ स्वयं को आगे बढ़ाते हुए पोर्ट इकोसिस्टम जैविक घटकों पर कम प्रभाव डाले, इसकी भावना के साथ बंदरगाहों का विकास किया जाना चाहिए, संचालन किया जाना चाहिए और उसका रखरखाव किया जाना चाहिए। ऐसे इकोसिस्टम को विकसित करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। तो ग्रीन सी गाइडलाइन हाल ही में पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय के द्वारा लॉन्च की गई है। लिगो इंडिया प्रोजेक्ट का शिलान्यास किस राज्य में किया गया? तो देखिए, नेशनल टेक्नोलॉजी डे के अवसर पर भारत के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा महाराष्ट्र के हिंगोली जिले में लिगो इंडिया प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया गया है। तो आंसर मिल जाएगा, महाराष्ट्र के हिंगोली जिले में किया गया है। अब देखिए, लीगो को अगर हम डिटेल में समझें तो laser interferometer gravitational wave observatory LIGO का फुल फॉर्म है। इसका उद्देश्य देखिए, ब्रह्मांड की गुरुत्वीय तरंगों का पता लगाना है और हाल ही में लॉन्च किए गए इस प्रोजेक्ट का 2030 तक शुरुआत होने की संभावना है। तो लिगो इंडिया प्रोजेक्ट का शिलान्यास हाल ही में महाराष्ट्र के हिंगोली जिले में किया गया है। इसके बाद देखिए एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा, इंटरनेशनल नर्सेज डे 2023 की थीम क्या है? तो आइए पहले ये जान लेते हैं कि इंटरनेशनल नर्सेज डे कब मनाया जाता है। तो हर साल देखिए 12 मई को इंटरनेशनल नर्सेज डे के रूप में मनाया जाता है। 2023 में our nurses our future international nurses day की थीम है। आंसर ए हो जाएगा, our nurses our future international nurses day 2023 की थीम है। अब क्वेश्चन आता है कि इस डे को मनाए जाने की शुरुआत कब हुई? तो देखिए 1974 में नर्सों की इंटरनेशनल काउंसिल ने इस डे को मनाए जाने की घोषणा की थी और यह जो डे है फ्लोरेंस नाइटिंगेल की जयंती के रूप में मनाया जाता है। अब क्वेश्चन आता है कि फ्लोरेंस कौन है? तो देखिए यह एक ब्रिटिश नर्स और समाज सुधारक थी जिन्हें आधुनिक नर्सिंग की नींव रखने का श्रेय दिया जाता है और इन्हें दुनिया भर में लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है।
इन्हीं की जयंती के उपलक्ष्य में हर साल 12 मई को इंटरनेशनल नर्सेज डे मनाया जाता है। देखिए, इंटरनेशनल नर्सेज डे पूरे वर्ल्ड में नर्सों के सम्मान स्वरूप मनाया जाता है, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में जो नर्सें हैं वो लगातार काम करती है और किसी भी परिस्थिति में, चाहे वो पेंडेमिक का समय हो, चाहे वो वॉर का समय हो, अपनी महत्वपूर्ण सेवाएं प्रदान करती है। तो इन्हीं को सम्मान देने के लिए इंटरनेशनल नर्सेज डे 12 मई को मनाया जाता है। देखिए, इसी दिन एक और इम्पोर्टेंट डे आता है, इसे भी नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसे कहा जाता है अंतर्राष्ट्रीय पादप स्वास्थ्य दिवस। 2023 में plant health for environmental protection अंतर्राष्ट्रीय पादप स्वास्थ्य दिवस की थीम है। ये भी हर साल इंटरनेशनल नर्सेज डे के साथ 12 मई को मनाया जाता है। आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए, रक्षा अलंकरण समारोह के चरण एक के दौरान राष्ट्रपति द्वारा कुल कितने लोगों को वीरता पुरस्कार प्रदान किए गए? तो देखिए, हाल ही में रक्षा अलंकरण समारोह के पहले फेज का आयोजन किया गया है, जिसमें भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने टोटल 37 गैलेंट्री अवार्ड दिए हैं। टोटल 37 गैलेंट्री अवार्ड में 8 कीर्ति चक्र हैं और 29 शौर्य चक्र है। इन दोनों में से ही देखिए पांच-पांच लोगों को मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया है। 8 कीर्ति चक्र में से 5 लोगों को मरणोपरांत दिया गया और 29 शौर्य चक्र में से 5 लोगों को मरणोपरांत शौर्य चक्र दिया गया है। तो इस तरह से टोटल 37 गैलेंट्री अवार्ड रक्षा अलंकरण समारोह के फर्स्ट फेज में प्रदान किए गए हैं। अब देखिए, हमको इन सभी के नाम याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, एग्जाम में किन्हें गैलेंट्री अवार्ड मिले हैं ये नहीं पूछा जाता, लेकिन हम एक बार गैलेंट्री अवार्ड को देख लेते हैं कि ये एक्चुअल में क्या है। तो देखिए, यहाँ पर हम पीस टाइम के जो गैलेंट्री अवार्ड हैं उनकी सबसे पहले बात करते हैं। तीन अवार्ड जो कि शांति काल या पीस टाइम में दिए जाते हैं, मतलब ऐसे समय में जब युद्ध नहीं चल रहा लेकिन फिर भी किसी ने कोई वीरता का काम किया हो, नॉर्मली अर्धसैनिक बल या किसी सैनिक बल के व्यक्ति ने। तो देखिए, सर्वोच्च शांतिकालीन गैलेंट्री अवार्ड है अशोक चक्र। यह शांतिकाल के दौरान वीरता, साहसिक कार्य के लिए या बलिदान के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार है पीस टाइम का। इसके बाद सेकंड आता है पीस टाइम में दिया जाने वाला कीर्ति चक्र, जो कि दूसरा सर्वोच्च शांतिकालीन वीरता पुरस्कार है। और थर्ड आता है शौर्य चक्र। यह असाधारण वीरता के लिए सशस्त्र बलों के कर्मियों को प्रदान किया जाता है, लेकिन यह भी पीस टाइम में ही प्रदान किया जाता है। तो ये तीन गैलेंट्री अवार्ड ऐसे हैं जो कि देखिए पीस टाइम में दिए जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए, टोटल गैलेंट्री अवार्ड छह प्रकार के हैं। तीन दिए जाते हैं पीस टाइम में और तीन अवार्ड दिए जाते हैं वॉर टाइम में। यहाँ पर इमेज देखिए, ऊपर जो तीन अवार्ड है ये वॉर टाइम में दिए जाते हैं और नीचे जो तीन अवार्ड है ये पीस टाइम में दिए जाने वाले गैलेंट्री अवार्ड है। परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र, ये वॉर टाइम के गैलेंट्री अवार्ड है।
इसके अलावा अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र, ये पीस टाइम में दिए जाने वाले गैलेंट्री अवार्ड है। अब देखिए ये अपने वरीयता क्रम में ही जमे हुए हैं, लेकिन अगर छह अवार्ड को मर्ज कर दें, छह गैलेंट्री अवार्ड को मर्ज कर दें, तो फिर वरीयता क्रम कुछ इस प्रकार का बनता है। देखिए सबसे पहला परमवीर चक्र, सेकंड अशोक चक्र, थर्ड महावीर चक्र, फोर्थ कीर्ति चक्र, पांचवें नंबर पर वीर चक्र और छठे नंबर पर आता है शौर्य चक्र। तो अगर छह को मिक्स कर दे तो फिर ये वरीयता क्रम बनता है सभी गैलेंट्री अवार्ड का। तो अब अगर गैलेंट्री अवार्ड से कोई भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में आए तो कंफ्यूज मत होइएगा, एक बार ध्यान से देख लीजिए। अगर कोई डाउट आ रहा है तो एक बार रिवाइज करके एक बार फिर देख सकते हो आप वीडियो को, ताकि कभी भी अगर यहाँ से क्वेश्चन आए तो आप इजीली उसे फाइट कर पाएँ। इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना चाहिए और शौर्य के प्रतीक हैं, इसलिए भी आप इन्हें याद रखिए। अब आगे आ जाइए, daily current affairs के सारे Current Affairs हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिए जो कि 13 मई 2023 के इंपॉर्टेंट थे। अब हम यहाँ पर फैक्ट शीट में देखिए साइंस और टेक्नोलॉजी के जो Current Affairs हैं जो कि कुछ समय में आए हैं, उनको यहाँ पर एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखिए इसरो द्वारा space science and technology awareness training start programme का शुभारंभ किया गया है। इसके बाद देखिए दुबई की एक एयरलाइंस है जिसका नाम है एमिरेट्स। इसने देखिए दुनिया का पहला रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट सारा का अनावरण किया है। ये एक रोबोटिक असिस्टेंट है जिसका नाम रखा है इन्होंने सारा। इसके अलावा भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन मतलब इसरो ने हाल ही में सिंगापुर के दो उपग्रह को अंतरिक्ष में भेजा है। एक है टेलाइयोस 2 और एक है न्यूमीलाइट 4। ये दोनों उपग्रह सिंगापुर के हैं जिन्हें हाल ही में भारत की संस्था इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है। आगे आ जाइए, केन्या देश ने अपना पहला operational earth observation satellite Taifa one को हाल ही में लॉन्च किया है। लास्ट देखिए, नासा के चंद्रमा मिशन जिसका नाम है आर्टेमिस, इसके लिए एक महिला अंतरिक्ष यात्री को सिलेक्ट किया गया है जिनका नाम है क्रिस्टीना कोच। जब भी नासा आर्टेमिस मिशन को लॉन्च करेगा तो क्रिस्टीना कोच को चंद्रमा पर भेजा जाएगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए फैक्ट शीट के सभी फैक्ट डिस्कस कर लिए। अब आ जाइए हम 12 मई 2023 को जितने भी Current Affairs हमने पढ़े थे उनको एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला देखिए, राइट टू वॉक लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? तो राइट टू वॉक लागू करने वाला भारत का पहला राज्य पंजाब राज्य है। हाल ही में अर्थशास्त्री पद्मा देसाई की मृत्यु हो गई। इन्हें भारत सरकार के द्वारा 2009 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था।
नेशनल टेक्नोलॉजी डे हर साल 11 मई के दिन मनाया जाता है। इसके बाद my life as a comrade, the story of an extraordinary politician and the world that shaped her, ये किसकी आत्मकथा है और किसके द्वारा लिखी गई? तो ये के के शैलजा के द्वारा लिखी गई है, जो कि इनकी ऑटोबायोग्राफी भी है। तो के के शैलजा ने my life as a comrade नाम की अपनी आत्मकथा को लिखा है। भारत की पहली पॉड टैक्सी किस राज्य में चलाई जाएगी? तो भारत की पहली पॉड टैक्सी उत्तर प्रदेश राज्य में चलाई जाएगी। भारत का पहला रोबोटिक्स फ्रेमवर्क किस राज्य ने लॉन्च किया? भारत का पहला रोबोटिक्स फ्रेमवर्क भारत के तेलंगाना राज्य ने लॉन्च किया है। पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है? तो पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम भारत के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। मिशन ट्रॉपिक्स किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया गया? तो मिशन ट्रॉपिक्स को हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है। अजरबैजान के बाकू में आयोजित आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप में भारतीय शूटर रिदम सांगवान ने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। जगन्नाकू चेदुबम कार्यक्रम किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो जगन्नाकू चेबुदम कार्यक्रम तो जगन्नाकू चेबुदम कार्यक्रम आंध्र प्रदेश राज्य के द्वारा प्रारंभ किया गया है। क्लियर? तो देखिए 12 मई 2023 के सभी Current Affairs को हमने यहाँ पर रिवाइज कर लिया। अब आप सभी के लिए आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, हेमिस फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? अगर आपने ये सेशन एंड तक ध्यान से देखा होगा तो डेफिनेटली आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दे देंगे। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हेमिस फेस्टिवल भारत के किस राज्य में मनाया जाता है। आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा। सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के Current Affairs में सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs लेकर। कल फिर मैं आपके साथ आऊंगा। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।